भारत्य कप्तान विराट को ली अब इंग्लेंड के किलाब T20 और वंडे स्रीज केलने के लिए पुरी तरह से तयार है जिसकी कप्तानी इयोन मॉर्गन करेंगे जो रूट की कपतानी में इंगलेंड को टेल स्रीज में हार मिली थी लेकिन मॉर्गन की T20 और वंडे टीम को हराना विराट के लिए बड़ी चुनोती होगी अब भारत को पाच मैचों की T20 स्रीज खेलनी है जिसकी शुरुआत 12 मार्च यानि सुकरवार्शी होगी टीम इंडिया को उसी की सरजमी पर हराने के लिए इंगलेंड टीम ने चली है MS धूनी वाली चाल जियां इंगलेंड की इस दिगज ने बढ़ा दी है भारत की टेंसन वहीं इंगलेंड की 30 गैन बाच जौफरा आर्चर ने इंगलेंड की पूर做ů दिगज की लाड़ी माइचल वान को जम कर फटकार लगाई है माइचल वान टीम इंडिया को लेकर भी कौवी कुछ बयान करते रहते और उसके बाद चर्चा कावी से बन जाते है लेकिन इस बार तो ऐसा हुआ कि माइकल वॉन को इंग्लेंड के ही किलाडी ने जम कर फटकार लगाई है और बहुत कुछ कहा है जिसे सुन कर हर भारतियों है वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जानेंगे वो भी हाँ सब को जानेंगे इस वीडियो में आगे बढ़ेंगे लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी है टीम इंडिया के बहुत ही बड़े फैन तो वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकोन को भी दबाए ताकि नए वीडियो की नॉटिफिकेसन आपकी पास भी पहुंचे मेरी आपस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि बारती स्रीज कितने मार्जिन के साथ में जीतीगी नीची कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताएगा अब यह जाने से पहले कि इंग्लेंड ने चली MS धुनी वाली चाल दिगज ने बढ़ाई है भारत की टेंसन लेकिन उसे पहले आईए जानते हैं जौफरा आर्चन ने किस तरह से इंग्लेंड के ही पूरुव दिगज को लगाई है फटकार इंग्लेंड क्रिकेट टीम के तेज गैन बाद जौफरा आर्चन ने पूरो कप्तान माइकल वान को आडे हाथ ले लिया है तेज गैन बाद जौफरा आर्चन ने पूरो कप्तान माइकल वान पर करारा प्रहर करते हुए कहा अग्सतर के टिपणी करना की वो पर्तिबद नहीं है, ये तब लागू होते हैं जब आप 110 बीस दीन नहीं देते हैं। मुझे अजीब लगता है कि लोग कैसे अपनी राय दूसरे के पर्ति बना लेते हैं। मैंने एक लेक पड़ा जिसमें वन ने लिखा, अगर और्चर टेस्ट क्रिकेट खेलना पसंद नहीं करते हैं तो एंग्लेंड को देखना चाहिए ऐसा क्यों है। अमारे बीच क्रिकेट को लेकर कोई बात नहीं हुई है, ऐसा कहना है जोपरा आर्चर खा। फिर भी बावजूद माइकल वन मेरे बारे में लिख रहे है, तो वो मुझे अजीब लगा, वन को नहीं पता कि मैं किस चीज़ से गुजर रहा हूँ, आर्चर चोट और रोटेचन नेती के कारण पचले कुछ समय से इंग्लेंड की टेस्ट टीम से सिमित रूप से सामिल वो सिरलंका के लाब दो मैचो की टेस्ट सिरीज भी नहीं खेले थी, हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि इंग्लेंड टीम ने मैई 2019 से कोई भी T20 सिरीज नहीं गवाई है, इंग्लेंड विदेश में भी कमाल करता रहा है, विदेश में इंग्लेंड ने सिरलंका, इंग्लेंड की टीम को प्रेरित किया करते थे, इंग्लेंड की टीम ने साल 2019 में पहली बार वंडे वर्ल कप का किताब जीता था, उन्होंने मौर्गन को मैंदर सिंग धोनी जैसा ही करिश्माई कपतान करार दिया है, ग्रेम स्वान ने का कि इंग्लेंड के लिए शिरीज अच्छी होने वाली है, वो एक लीडर है और आगे बढ़कर फैसले लेते हैं, वो मध्यकर्म के बलेबाजी करते हैं, लेकिन इससे ज्यादा ये माईने रखता है कि उमेदान पर अपने साथ एक लाड़ी को कैसे होशला बढ़ाते हैं, स्वान ने काए कि वो इंग्लेंड के लिए वही है जो महिंदर सिंग दोनी भारत के लिए हुआ करते थे, वो कफ्तान है, वो लीडर है, उनका टीम में भहुत सम्मान है और खिलाडी उनके लिए जी जान लगा देते हैं, मुझे लगता है कि टीट्वेंडी सिरीज का फैसला इस बात पर होगा कि मॉर्गन का पर्दशन कैसा रहेगा, अगर वो सिरीज में अच्छा करते हैं, तो बतोर कफ्तान और बलेबास दोनों तरह से मुझे लगता है कि इंग्लेंड की टीम काफी मस्बूत होगी, अच्छा पर्दशन करने में काम्याब रहेगी